नवस्कार आप देख रहें नियूज चक्र मैं अभिसार शेर्मा कारक्रम शुरू करने से पहले आप सबसे एक अपील कि मेरे इस कारक्रम को अपने कम से कम पाँच कॉन्टाक्स को साज़ा करें फॉर्वर्ड करें वाट्साप पर एसेमस पर ताकि हम और आप मिलकर गोदी मीडिया के नफरती और जूटे प्रॉपेगांडा को धराशाई कर सकें आज हम बात करने वाले हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के मोर की जी हाँ आप और हम सब ने तेश ने रविवार को एक अधभुद नजारा दिखा जिसमें प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी अपने घर में जो मोर पल रहे हैं उन्हें खाना खिला रहे थे उनकी देख भाल कर रहे थे और जितनी मेहनत गई है इस वीडियो फिल्म में जो इस वक्त आप अपने स्क्रीन्स पर देख रहे हैं आप और हम अंदाजा लगा सकते हैं कि इसमें कितना वक्त लगा होगा इसमें कितनी ज्यादा मेहनत होई होगी और प्रधा मंत्री ने इस वीडियो के जरी ये बतलाने का प्रयास किया कि वो प्रक्रती के कितने करीब हैं, उन्हें मोर से कितनी महबत है मगर न्यूस शक्र के साथ दिक्कत यह है दोस्तों कि हम प्रॉपगांडा में विश्वास नहीं करते सरकारी प्रॉपगांडा में हम बिल्कुल विश्वास नहीं करते हमारे ये मानना है कि सरकार हमारी सर्विस प्रॉवाइडर है सरकार को हमारे सवालों का जवाब देना होगा और न्यूस चक्र का फलसभव वही है मैं आपके सामने कुछ मुद्य रखना चाहता हूँ एक ऐसे वक्ट जब प्रदानंत्री नरेंदर मोदी मोर के साथ है आपके सामने दोस्तों ये सैटलाइट का मैप है आप जानते है सैटलाइट का मैप कहा का है ये लिपू-लेक इलाके का है लिपू लेक कौन सा इलाका है भारत चीन और नेपाल की सीमाएं जहां पर मिलती हैं वो जगा है लिपू लेक और आप जानते हैं महाँ पर क्या हो रहा है इस साटलाइट के मुताबिक जैसे कि आप इस स्क्रीन्स पर देख रहे हैं surface to air missile site noted under construction याने की मान सरोवर लेक पर surface to air जमीन से हवा में मार करने वाली missile का जो है निर्मान हो रहा है उसका construction हो रहा है उस जगह पर यही नहीं इसी मैप में आप देखिए infrastructural development and accommodation activity noted since May 2020 मतलब क्या हुआ मान सरोवर लेक के पास लगातार चीन जो है वो निर्मान कर रहा है अब आप में सवाल पूचेंगे भई इसमें नया क्या है इसमें नया ये है कि जैसा कि आप जानते हैं कि मान सरोवर लेक कहा माजू है वहाँ पर हमारा तीर थिस्तल है कैलाश और मान सरोवर का जी हां हमारी आस्था के प्रतीक हैं इन जगाओं पर यहाँ पर चीन जो है वो निर्मान कर रहा है जमीन से हवा में मार करने वाली मिजाईल के लिए एक पूरा एक construction site का वो निर्मान कर रहा है आग मैं आपसे क्या बूलना चाहता हूँ ब्रह्म चलानी अपने इस बयान में ये कह रहे है कि जिस तरह से चीनियों ने तिबबत के धर्म स्थलों को बरबाद किया था उन्हें तहसनेस किया था ये जो construction है उसी की शुरुआत है मैं बात सपश कर दो दोस्तों मेरा धर्म मेरे शिव इतने कमजोर नहीं है कि अगर चीन मांसर लेक पर जमीन से हवा में मार करने वाली मिजाइल का construction site वहाँ पर बनाए उससे मेरा धर्म खत्रे में आ जाएगा नहीं मेरा धर्म इतना कमजोर नहीं है मगर मैं आपसे आज कुछ और कहना चाह रहा हूँ मैं आपसे ये कह रहा हूँ प्रधानंत्री एक ऐसे वक्त में जह मोरों के साथ विचरन कर रहे हैं विडियो बना रहे हैं चीन लगातार हम पर शिकंजा कसरा है और बात वहाँ नहीं है कल्पना कीजिए इसी तरह से मांसरूवर लेक में कॉंग्रेस के कारकाल में चीन जमीन से हवा में मार करने वाली मिजाइल्स का निर्मान करना शुरू क कर देता कि कल्पना कीजिए और कल्पना कीजिए कि भारती जनता पार्टी उस पर कितना बड़ा बावाल करती वो कहती कि हिंदू धर्म खत्रे में आ गया है क्योंकि यह जो इनका जो प्रोपेगांडा मशिनरी है ना इनके लिए तो छोटी छोटी बात पर हिंदू धर्म में आ जाता है मेरा धर्म बहुत मजबूत है बहुत पुखता है ऐसी छोटी मोटी चीजों से हिंदू धर्म खत्रे में नहीं आने वाला है हजारों लाखों साल से हिंदू धर्म जो है वो चला रहा है और इन बातों से वो खत्रे में नहीं आया है मगर इनके लिए पिछले आहला करने वाला है, ना भारती ज yayता पार्टी कुछ कहेगी, क्योंकि जाहिर सी बात है, उनका मतलब इस बात को लेकर नहीं है, कि चीन ने हमारे 20 सैनिक मार दिये, चीन अब भी हमारी जमीन पर बना हुआ है, इनका मतलब इस बात से नहीं है, इनका मतलब सिर्फ अपनी सियासी रोटियां सेखने से है, अपने सियासी प्रोपगांडा को बढ़ाये रखने को लेकर है और उसके अलावा कुछ नहीं मैं स्वागत करता हूँ प्रधान मंत्री कल जिस तरह से मोरों के साथ विचरण कर रहे थे, मैं वाकई इसका स्वागत करता हूँ, बहुत अद्भुत नजारा था, बहुत खुबसूरत नजारा था, मगर प्रधान मंत्री आपको गौर करना पड़ेगा आपके चीफ of Defence Staff पनरावत has explicitly stated that a military option to deal with transgressions by the Chinese People Liberation Army in Ladakh is on the table, but will be exercised only if talks between the two armies and the diplomatic option are unfruitful, दो बाते हैं इसमें, पहली बात, अगर बाच्चीत फेल हो गई, तो चीन के साथ हम सैनिक टकराव भी कर सकते हैं, और चीन हमारी जमीन पर बना रहा, तो सैनिक टकराव होगा, इसका मतलब यहां पर दो चीज़ें, पहली बात, जेनरल बिपिन रावत ने प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के उस बयान को पहली नहीं, बलकि दूसरी बार गलत साबित किया है, जिसमें प्रधान मंतरी ने कहा था कि चीन ने ना हमारी जमीन में प्रवेश किया है ना कब्जा किया है, तो जेनरल बिपिन रावत क्या कह रहे हैं, आप बिन बात कि किसी के साथ जंग लड़ेंगे क्या, बताइए, दूसरी बात, इन लोगों ने 2013 से ही लगातार देश को लाल आंख का धतूरा चटाया था, अब वो लाल आख कहां गई मैं जानना चाहता मैं सबश कर दूँ, एक ऐसे वक्त जब देश कुरोना संकट का सामना कर रहा है, एक ऐसे वक्त जब पिछले चार या पांच महिनों में एक करोड नवासी लाक लोगों की नौकरियां गई हैं, युद्ध किसी भी सूरत में विकल्प नहीं हो सकता, नहीं, चीन के साथ यु मुद्ध नहीं होना चाहिए, मुद्ध वो नहीं है, मुद्ध यहां पर यह है कि ये जो लोग हमें लगातार लाल आंग बता बता कर सब्ता में हासिल काविज हुए थे, उसके बाद रणनीतिक मुद्धों पर, सामरिक मुद्धों पर, सैनिक मुद्धों पर, ये लोग ल लाश मानसरोवर तीर्थ स्थल जो हैं वो मानसरोवर लेक के पास ही हैं और बावजूद इसके वहां पर चीन जमीन से हवा में मार करने वाली मिजाइल बना रहा है और इस पर किसी का खून नहीं खूलता जी हां इस पर किसी का खून नहीं खूलता है इनका खून कहां खूलत यहाँ पर इनका मूनी खुलेगा, क्योंकि यहाँ पर पोल खुल जाएगी, यहाँ पर हकीकत सामनी उभर कर आ जाएगी, ठीक है? तो यह बात सपश्ट हो गई है, कि चीन अब भी हमारी जमीन पर बना हुआ है, अब भी वो हमारे धार्मिक स्थल को धमकी देने वाले काम कर रहा है, देखे, आप जानते हैं कि मैं उन पत्रकारों में से हूँ, जो लगातार मई के महिने से कह रहा है, कि चीन ने हमारी जमीन पर कवजा किया हुआ है, आज मैं एक चीज का एलान करना चाहता हूँ दोस्तों, अगर भारती जनता पार्टी ये कह दे, कि फिंगर फोर, फिंगर फाइव, फिंगर सिक्स और फिंगर सेवन भारती जमीन का हिस्सा नहीं है, तो मैं ये कहना बंद कर दूँगा, कि चीन न बना हुआ है, घुगरा में बना हुआ है, पैंगॉंग सौ के कुछ एहम स्थानों पर, कुछ एहम उचाईओं पर उसका कब्जा है, और ये बात, भारती जनता पार्टी बहुदी जानती है, अगर ये सपश्ट कर दे, सरकार, ये पार्टी इसपश्ट कर दे, कि फिंगर फाइव हमारा नहीं है, फिंगर सिक्स भी हमारा नहीं है, तो मैं ना सिर्फ ये कहना बंद कर दूँगा, बलकि मैं इस पर माफी वांगने को भी तयार हूँ, मगर आप जानते हैं, मैं अकेला ये नहीं कह रहा हूँ, कई एहम लोग, डिफेंस एक्सपर्ट से बात कर रहे है ब्रह्मा चलानी के इलावा, लेटनेंट जेनरल एचेस पनाग, जो आपके स्क्रीन्स पर हैं, करनल अजय शुकला, डिफेंस एक्सपर्ट और फॉर्मा आमी परसनेल, ये तमाम लोग आपके सामने बाते रख रहे हैं, मुक्धारा का मीडिया चैनल भी दबे स्वर में ये बतला देगा, तो मैंने आपसे कहा न, अगर ये बात सपष्ट हो जाए, कि ये तमाम हिस्से जिसका जिक्र मैंने कहा आपसे, फिंगर फाइफ, फिंगर सिक्स, फिंगर सेवन, ये तमाम चीजें भारत का हिस्सा नहीं है, तो मैं भी ये कहना बंद कर दूँगा, और अब विद्यार्थी जो हैं, वो आंतोलन कर रहे हैं, मैं आज आपसे एक बात कहना चाहता हूँ, प्रधान मंत्री आप इस बात को बहुत भी जानते हैं, कि आप देश के सबसे लोगप्रियनेता हैं, और आप जानते हैं, कि आपकी लोगप्रियता युवाओं में कितनी आत्रों को, आपका जो भी मन हो, आप जो भी ट्वीट करें, आप उन्हें सांथवना उनकी बढ़ाएं, उनकी हिम्मत बढ़ाएं, आप उनसे कहिए कि नहीं एक्जाम देना है, और क्यों एक्जाम देना है, उसकी भी आप अपनी वज़ा बताएं, या कम से कम उन विद्य विद्यार्थियों के लिए आप एक मन की बात तो कर दीजिए, क्योंकि मैं जानता हूँ कि कुछ विद्यार्थियों ने आत्म हत्या तक कर लिए इस मुद्दे को लेकर, मैं आप से सिर्फ ये कह रहा हूँ कि युवा आपकी ताकत है, युवा इस देश का भविश्य है, एक ऐसे वक्ट जब देश कुरोना संकट का सामना कर रहा है, आपसे उम्मीद की जा रही है कि आप एक्जाम सेंटर्ज में जाएं और एक्जाम्स दें, आपको बेशक कुरोना बीमारी ना हो, मगर आप एसिम्टोमाटिक करियर्स बन जाएंगे, आप अपने घर जाएंग तो मैं उम्मीद करूँगा कि इन युवाओं को कम से कम एक ट्वीट तो आप जरूर करें, और बात यहां नहीं रुकती, क्योंकि कारकर्म की शुरुआत में मैंने आपको ये भी बताया था, कि पिछले तीन-चार महिनों में करीब दो करोन लोग भी रोज़गार हो गए ह प्रधानमंत्री इस मुद्दे पर मैं उम्मीद करूँगा कि मोर के साथ-साथ उन युवकों को भी आप संबोधित करें, जो बधाल है, जो रो रहा है, जिसके कंधे पर उसकी बीवी और छोटे-छोटे बच्चों की जिम्मेदारी है, मैं उम्मीद करूँगा आप इस लाख को पार करने वाले हैं, और सिर्फ पिछले सोलह दिनों में दस लाख कुरोणा केसिस बढ़ गए हैं, ये क्या बतला रहा है, ये ये बतला रहा है कि कुरोणा को लेकर हमारी प्लानिंग बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ही लचर प्लानिंग है और हम इससे मुँ मोड रहे हैं, प्रधानमंत्री जब आप इस तरह से मुरों के साथ विचरन कर रहे थे, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इसको लेकर भी बीजेपी सरकार के पास एक प्लान ओफ आक्शन होगा, क्योंकि वो प्लान ओफ आक्शन किसी भी सूरत में कहीं पर भी दिखाई नहीं दे रहा है, दुख की बात यह है कि जिन माता-पिता के बच्चों का भविश अधर में हैं, और अधर में क्यों हैं, क्योंकि देश में सांप्रदायकता का माहौल को बढ़ावा मिल रहा है, देश के युवा के पास नौकरी नहीं है, मगर उसके माबाप क्या कर रहे हैं, मेरे अपने बच्चों की तरफ बिलकुल नहीं है, वो इस कदर अंदभक्त हो गये हैं, इस कदर उनका ब्रेनवाश हो गया है, कि वो ये नहीं देख रहे हैं कि आपके बुनियादी मुद्दे क्या हैं, जिस पर आपका ध्यान जाना चाहिए, जिस पर आपका फोकस होना ये अपनी प्राथमिक्ताओं को समझिये, और मैं फिर दोराना चाहूंगा, ये बात आपसे सिर्फ एक पत्रकार नहीं कह रहा है, ये बात आपसे पिताब ही कह रहा है, क्योंकि मैंने कुछ किया ना किया हूँ, अगर एक काम जरूर किया है, कि अपने बच्चों को जहरील प्रोपेगांडा से दूर रखने का काम किया है, मैंने उस चीज़ को लेकि उन्हा बढ़ावा दिया है, कि वो अपनी स्वतंत्र राय जो हैं, वो बना सके मुद्दों पर, मुझे इस बात पर गर्व है, कि जो शिक्षा मुझे अपने माबाब से मिली थी, वही शिक्षा म मैं आने वाले पीड़ी की तरफ अपने बच्चों को बढ़ा रहा हूँ, मागर क्या आप कर रहे हैं, सबस्कार